WDFC में पहली डबल स्टैक कंटेनर ट्रेन को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरी झंडी दिखाई और ये ट्रैक ओपन हो गया। हमारे साथ MS Hashmi साहब हैं, आइए उन्हीं से बात करते हैं, उनसे पूछते हैं कि आखिरकार ये क्यों महत्वपूर्ण है। सर, मैं देख रहा था जिस समय प्रधानमंत्री झंडी दिखा रहे थे और पास से ही एक और डबल, जो आप डबल स्टैक ट्रेन बोल रहे थे वो भी निकल रही थी, एक ये निकल रही थी, तो क्या फ़र्क है दोनों में?
क्या डिफरेंस है आप कहेंगे, क्या क्या डिफरेंस? जी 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 जी। देखिए, हमारी डबल स्टैक जो ट्रेन है, एक तो हमारा जो स्पीड पोटेंशियल है फ्रेट ट्रेन्स का वो एवरेज 75 kmph का है और मैक्सिमम 100 kmph का है। हैवी एक्सल लोड है हमारा, 32 टन के हिसाब से हम अपना फॉर्मेशन और ब्रिजेस को डिज़ाइन किया है और ट्रैक हमारा 25 टन का है। इलेक्ट्रीफाइड सेक्शन है हमारा पूरा फुल। और IR और उसमें हमारा डिफरेंस अभी ये है कि बेसिकली हमारा जो ट्रैक है इसमें स्पीड पोटेंशियल इसलिए ज़्यादा है क्योंकि ये डेडिकेटेड है फुल फ्रेट के लिए सेक्शन, और जबकि IR में मिक्स ट्रैफिक होने की वजह से क्या होता है कि वहाँ पर इफिशिएंसी लूज़ होती है पैसेंजर ट्रेन्स की भी और फ्रेट ट्रेन्स की भी। क्योंकि हम डेडिकेटेड फ्रेट ट्रेन्स ही हमारे यहाँ रन करेगी, तो हम इसको सीधे पोर्ट में या गंतव्य में जो भी इसका डेस्टिनेशन होगा हम उसको वहाँ मूव कराएंगे।
हाशमी साहब, मतलब ये है कि पैसेंजर ट्रेनें नहीं चलेंगी, सिर्फ इसमें डेडिकेटेड है, तो इसलिए जो है ये ज़्यादा फ़ायदेमंद है।
जी
सर,
नहीं, इसके अलावा हैवी इसमें हमारा जो लोड कैरिंग कैपेसिटी हमारे ट्रैक की है ना वो ज़्यादा है। हाँ, जैसे IR में 22 टन का ही लोड जा सकता है, हमारे यहाँ अभी 25 टन का हम एक्सेल लोड, मतलब एक वैगन में 4 एक्सेल होते हैं तो हम 100 टन ले जा सकते हैं, जो कि कैपेसिटी वहाँ पर 88 टन के आसपास ही है टोटल। तो एक तो हमारी एडिशनल कैपेसिटी हो गई इसकी, और इसके अलावा हमारा स्पीड पोटेंशियल हमारा ज़्यादा है।
कितनी स्पीड से ये ट्रेनें चल पाएंगी इससे?
फुल स्पीड से चलेंगे, एवरेज तो मैक्स 75 आएगा और मैक्सिमम स्पीड 100 kmph इस पर परमिटेड है, 100 kmph चलेगी। और ट्रायल किया हमने, RDSO की ट्रेन आई है यहाँ पर, 100 kmph हमने ट्रायल किए हैं और स्पेशल वैगन्स भी आए हैं जो इस सेक्शन में चलेंगे।
अच्छा, वो अलग तरीके के वैगन्स हैं सर।
हाँ, जिसको RDSO ने ट्रायल किया है 25 टन के लिए। कुछ ट्रेन जो है अभी IR का जो ट्रैक है 25 टन के लिए फिट नहीं है, तो उन वैगन्स को 25 टन पे चलाना होगा।
अच्छा,
तो वो हमने ही उनको ट्रैक प्रोवाइड किया RDSO को टेस्ट करने के लिए कि आप हमारा ट्रैक लीजिए और टेस्ट कीजिए, और उन्होंने टेस्टेड their wagons और उस पर सर्टिफिकेट दे रहे हैं।
25 टन।
वो हमारे उस सेक्शन पर रन करेंगे फ्यूचर में।
सर, ये 306 किलोमीटर का सेक्शन ओपन हुआ है, तो आने वाले दिनों में आपको क्या लगता है कि जैसे गुजरात का पालनपुर, उसमें कैसा काम चल रहा है, किस तरीके के, कब तक खोल देंगे उसको?
नहीं, मैं बताता हूँ, रिवाड़ी से अजमेर हमने आज खोल दिया है। अजमेर मतलब मदार, मदार से पालनपुर हम सिविल और ट्रैक वर्क हमारे पूरे कंप्लीट हो गए हैं, इलेक्ट्रिकल वर्क भी कनेक्शन हो रहे हैं, बस फाइनल टचेस वाला काम चल रहा है, सिग्नलिंग के वर्क चल रहे हैं। तो मार्च में हमारा टारगेट है, मार्च 21 में हम लोग पूरे कटिबद्ध प्रतिबद्ध हैं इसको करने के लिए। We are मतलब डिटरमिन्ड will do it. और मार्च के बाद हमारा जो अगला टारगेट होगा वो हम मकरपुरा पे कनेक्ट करेंगे। मकरपुरा दिसंबर 21 का टारगेट है और जून 22 हमारा टोटल टारगेट है।
जून 22 तक मतलब दादरी से लेके JNPT Mumbai.
ठीक है, टोटल टारगेट जी।
सर, मैंने सुना था JNPT Mumbai में या मुंबई में ख़ासतौर पर भूमि अधिग्रहण को लेके कुछ प्रॉब्लम्स हैं, ऐसा कुछ है?
मैं एक्चुअली यहाँ से लेकर के मेरा जो सेक्शन है, मैं रिवाड़ी से लेकर के इकबालगढ़ तक का देख रहा हूँ और ज़्यादातर जो मैंने अभी डायरेक्ट मैं उसको ओवरसी नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जो अभी इन्फॉर्मेशन है ज़्यादातर लैंड के इश्यूज़ तो रिजॉल्व हो गए हैं। वहाँ land issues I don't think there is, but I can not, मैं उस पर ज़्यादा मैं कॉन्फिडेंस से नहीं कर सकता, but as per my knowledge most of the land issues have been resolved.
अच्छा सर, एक और चीज़ मुझे पूछनी थी। जब हम बात करते हैं तो ऊपर वाले वायर्स जो दिख रहे हैं 2x25 kilo volt बोलते हैं आप, तो आखिरकार आम आदमी के लिए क्या चीज़ है ये, कैसे समझें हम इसको सर?
Ji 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 जी जी जी। आम आदमी के लिए ये है कि एक्चुअली इसमें साथ में एक फीडर भी रन करता है ऊपर, जिसमें 25 kVA रहता है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि एफिशिएंसी इसकी इम्प्रूव होती है, हम ट्रैक्शन की एफिशिएंसी इम्प्रूव होती है। एक पॉजिटिव जाता है नीचे से और एक नेगेटिव ऊपर से फीडबैक जाता है। तो 2 × 25 इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये लोग कहते हैं कि 2 × 25 है,
अच्छा, भारतीय Railway में क्या होता है इसी तरीके से?
25 kmph 20। हाँ नहीं, फीडर नहीं है ना। देखिए आप देखिए उसमें डिफरेंस देखिए, उसमें एक वायर कैरी हो रहा है, देख रहे हैं आप?
अच्छा हाँ, ज़रा उधर दिखाइए।
हाँ उधर दिखाइए, उसमें वो IR का है, उसमें एक वायर कैरी हो रहा है और यहाँ हमारे यहाँ देखिए ऊपर जा रहा है, एक वायर ऊपर जा रहा है, देख रहे हैं?
हाँ हाँ, अच्छा, मतलब जो ऊपर जा रहा है वो फीडर है।
तो वो फीडर वायर है, वो फीडर ऊपर वाला जा रहा है, फीडर वाला जा रहा है, और नीचे नीचे कॉन्टैक्ट वायर है जो इससे सीधे मिल रहा है 25, और एक वो 25 का ऊपर जा रहा है।
फीडर का मतलब अर्थिंग देता है।
अर्थिंग क्या है? हाँ फीड करता है सेक्शन को। एक्चुअली मैं इलेक्ट्रिकल का भी एक्सपर्ट नहीं हूँ, बेसिकली मैं सिविल इंजीनियर हूँ। जो मेरे पास इन्फॉर्मेशन में गैदर हुई है उससे बता रहा हूँ कि ये नेगेटिव वहाँ से जो इनके ट्रांसफार्मर्स हैं वहाँ से TSS जो बोलते हैं वहाँ से दोनों फीड किया जाता है, तो इफिशिएंसी इंप्रूव करता है बेसिकली ये।
सर, कितनी कितनी दूर पर स्टेशन है और स्टेशन इसके क्यों खास हैं?
हमारे स्टेशन हमारे करीब करीब 35 से 40 किलोमीटर दूर स्टेशन है हमारे, और हर स्टेशन के बीच में हमारी ऑटो सिग्नलिंग है 2-2 किलोमीटर पे। तो इससे फ़ायदा ये रहता है कि सेक्शन की कैपेसिटी बढ़ जाती है। जब ज़्यादा सिग्नल आप देंगे तो ट्रेन आप ज़्यादा ले जा सकते हैं, तो एक के पीछे एक रन करेगी ट्रेन,
अच्छा, ज़्यादा माल आप ले जा सकेंगे और आसानी से ले जा
ज़्यादा ले जा सकते। नॉर्मली क्या होता है, जब हम एक जैसे IR में देखें 7 किलोमीटर का सेक्शन है, अब उस 7 किलोमीटर में जब तक ट्रेन रहेगी पीछे वाली ट्रेन नहीं आ सकती, पीछे वाली ट्रेन नहीं। हमारे यहाँ 2-2 किलोमीटर पर सिग्नल दे दिया हमने, तो हर 2 किलोमीटर क्लियर हुआ तो स्पॉट मिल गया ट्रेन मूव करने का।
अच्छा, ये जोरदार चीज़ है आपकी।
ये हाँ, ये
सर एक और चीज़ मुझे जाननी थी, जो स्टेशन है आपके वो अत्याधुनिक हैं कहे जाते हैं, कि उसमें क्या ऐसा है हम अत्याधुनिक कहें उन्हें?
जी स्टेशन में मैं सिग्नलिंग एक्सपर्ट को बुलाऊं, मेरे पास साथ में है, कहें तो आप उनको बुला देता हूँ। वैसे तो हमारा तो बताया हमने, एक तो ये है हमारा ऑटोमेटिक सिग्नलिंग का है, इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग है, हिटाची हमारा जो एक्सपर्ट कॉन्ट्रैक्टर है उसने ये सर्विस प्रोवाइड की है हमको, और यही है बेसिकली। और MSDSC तो बेसिकली सिग्नल जो डिजिटल एक्सल काउंटर्स प्रोवाइड किए गए हैं उसके लिए, सिग्नल्स के लिए प्रोवाइड किए गए हैं ट्रैक्स।
सर एक आखिरी सवाल है, जब इस तरीके का बड़ा प्रोजेक्ट आता है तो लोगों को रहता है उम्मीद कि रोजगार पैदा होंगे, ढेर सारे रोजगार मिल जाएंगे, इसमें क्या उम्मीद है, कितने लोगों को रोजगार आप लोग देंगे?
देखिए नंबर तो नहीं कह सकते, लेकिन देखिए जब भी इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ता है तो इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ जब जनरेट होता है तब एम्प्लॉयमेंट होता है, जब इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट होता है तब होता है। और इंफ्रास्ट्रक्चर बनने के बाद जब मूवमेंट होगा, फ्रेट ट्रैफिक बढ़ेगा, ओवरऑल रोज़गार तो बढ़ेंगे साथ साथ, जहाँ जहाँ फीड करेगा, जो इंडस्ट्रियल हब्स है वहाँ इंडस्ट्रीज जन बढ़ेंगी। तो
नहीं सर, मैं बात कर रहा हूँ कि आप लोग कितने लोगों को एम्प्लॉय कर रहे हो। जैसे WDFC की अगर हम बात करें तो अब तक कितने एम्प्लॉय हैं, या इसमें लोगों को जो उम्मीद रहती है कि भाई ट्रेनें चलेंगी, MTS staff होगा, तमाम चीज़ें होती हैं, तो उसमें लोगों को उम्मीद रखनी चाहिए।
जी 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 क्यों नहीं रखनी चाहिए? तो देखिए ट्रेन हमको ट्रेन तो रन करनी ही करनी है, तो उसके लिए जो रिक्वायरमेंट होगी वो तो हम फुलफिल करेंगे ही। हमारे अपने स्टाफ तो रहेंगे, हमारे स्टाफ ही सब उसको रन करेंगे, ऑपरेशन तो सब हम ही को करना है, तो उसके लिए जो एडिक्वेट होगा वो तो हम डिप्लॉय करेंगे ही करेंगे।
सर एक और सवाल है कि अगर हम जब DFC की बात करते हैं, लोग सवाल पूछते हैं तो प्राइवेट लोगों को फ़ायदा दे रहे हैं फला, तो ये जो संशय है उसको ज़रा दूर करिए लोगों का, कि उनको लगता है कि ये तो अंबानी अदानी के लिए ये सब काम कर रही है सरकार और लोगों के लिए नहीं कर रही है।
नहीं नहीं,
तो हमने सुना है कि भाई आम आदमी को भी फ़ायदा होगा, कैसे होगा?
देखिए हमारा काम है फ्रेट इंफ्रास्ट्रक्चर पैदा करना देश के लिए। तो नया जब इंफ्रास्ट्रक्चर आएगा तो इसके साथ साथ जब तक आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं आएगा तो आप सामान कैसे कैरी करेंगे, डेवलपमेंट कैसे होगा देश का? रोड बढ़ी तो उससे रोड के नेटवर्क बढ़े तो उससे देखिए इस इफिशिएंसी बढ़ी सिस्टम। इसी तरह ट्रैक में जब आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगा तभी तो इंप्रूवमेंट होगा। तो देश की उन्नति में तो सबकी उन्नति है। जब इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगा तो सबको रोजगार भी जनरेट होगा, प्राइवेट फैक्ट्रीज भी डेवलप होंगी, नो डाउट प्राइवेट प्लेयर्स भी आएंगे, गवर्नमेंट सिस्टम भी रहेगा, सब रहना ही रहना है।
हाशमी साहब, NewsStation से बातचीत के लिए धन्यवाद।
Thank you, thank you
तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि आपको मैं दिखाना चाहूँगा, ये भारतीय Railway का ट्रैक है जिस पर ट्रेन जा रही है, बड़ी तेज़ी से जा रही है।
यार। हाँ
आने वाले दिनों में ये पूरा नज़ारा बदल जाएगा, क्योंकि ये सारी ट्रेनें हम कह सकते हैं WDFC पर चलेंगी और ज़्यादा स्पीड में चलेंगी। ये जो स्पीड आप देख रहे हैं ये स्पीड बढ़ जाएगी, इससे हम कह सकते हैं दोगुनी ढाई गुनी स्पीड से चलेंगी, जैसा कि 3 गुनी, मतलब जो चल रही है इससे 3 गुनी,
बिल्कुल, Not less than that. बिल्कुल, हमारी तो अभी ये इसकी स्पीड अराउंड 30 के आसपास है। हम 100 के स्पीड से चलाएंगे ट्रेन, 90 और 100 के बीच में हमारी 75 तो हमारी एवरेज रहेगी।
75 एवरेज रहेगी।
बिल्कुल, उसमें तो कोई डाउट ही नहीं है।
और सर आपने पावरफुल इंजन भी लगाने शुरू कर दिए,
सेक्शन पावरफुल, वो तो जितना लोड रहेगा उसी हिसाब से इंजन हमारा रहेगा। हमारा जब सेक्शन वो है, लंबी ट्रेन चलाएंगे तो उसके लिए पावरफुल इंजन चाहिए हमको, बिना उसको तो हम कैरी नहीं कर पाएंगे। तो ये तो हमारी रिक्वायरमेंट है, करेंगे हम लोग इसको।
तो निश्चित तौर पर आने वाले दिनों में भारत की तस्वीर बदलेगी, खास तौर पर भारतीय Railway की तस्वीर बदलेगी, क्योंकि डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर जब जारी चलने लगेगा तमाम ट्रेनें चलेंगी, डबल डेकर ट्रेनें चलेंगी। यहाँ पर मैं आपको New Ateli स्टेशन दिखाना चाहता हूँ कि किस तरीके से सजाया गया है, किस तरीके से इसको सजा धजा कर रखा गया है, क्योंकि इसको खोला गया है और पहली डबल स्टैक ट्रेन, एक तरीके की कंटेनर ट्रेन यहाँ से चली है। आने वाले दिनों में तमाम ऐसी ट्रेनें आपको नज़र आएंगी। और एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर पूरी तरीके से बन जाएगा तो निश्चित तौर पर पैसेंजर ट्रेनों के लिए भी जगह बनेगी, साथ ही साथ बड़ी बड़ी मालगाड़ियाँ चलेंगी, बंदरगाह सीधा जुड़ जाएंगे, यानी एक्सपोर्ट इंपोर्ट को बढ़ावा मिलेगा। कहीं ना कहीं भारत को आर्थिक महाताकत बनाने में ये डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर एक बड़ा रोल अदा करने जा रहा है। New Ateli से सिद्धार्थ, NewsStation.